जय श्री राम। तो आज हम सेट टू 2022 का ये करेंगे part 1. इससे पहले हम 2023 के सेट्स अपलोड कर चुके हैं यूट्यूब पे, तो आप लोगों को वे देखना चाहिए। और जो क्वेश्चंस उन सेट्स में हो चुके हैं वो क्वेश्चन मैं अब दोबारा नहीं करूँगा 2022 के सेट्स करते हुए, क्योंकि जो क्वेश्चन हम एक बार कर चुके हैं उनको बार-बार सोल्व करने से समय व्यर्थ होगा। हमें फिजिक्स में बहुत सारी डिमांड्स आ रही है कि ये कर दो वो कर दो, तो उस पर भी कार्य करना है। दूसरी बात, आप बीए देखेंगे जब क्वेश्चन रिपीट होते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं सेट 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 दर सेट, तो आपको यकीन होगा कि हाँ, मतलब वैसे तो इस सेट का लगभग हर क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, ठीक है जी, 2023 में, लेकिन कुछ कुछ तो बताने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो आपको भी लगेगा कि हाँ, अगर एक बार ये सेट सारे कर लिए ना तो भाई पेपर बचने वाला नहीं है, ठीक है। जैसे पहले ही क्वेश्चन है वो आ चुका है ये, लेकिन फिर से बता देते हैं। अर्धचालक में संयोजकता बैंड और चालन बैंड के बीच में ऊर्जा अंतराल कितना होता है? एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट पे निशान लग रहा है, आपको उत्तर पता ही है। ये निशान क्यों लग रहा है, क्योंकि मैं ये वीडियो एक बार पहले भी रिकॉर्ड कर चुका हूँ, लेकिन मेरे माइक ने काम किया नहीं। तो अर्धचालकों में संयोजकता बैंड और ऊर्जा चालन बैंड के बीच में जो ऊर्जा अंतराल होता है वो होता है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का। पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट या उससे ज़्यादा का होता है कुचालकों में और शून्य होता है चालकों में, ठीक है। अगला है हाइड्रोजन परमाणु की तो उत्तरोत्तर कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के कोणीय संवेग में कितना अंतर होता है? तो हाइड्रोजन परमाणु की जो कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग होता है वो होता है एन एच बटा टू पाई, ये होता है। अब जो है देखो, जैसे एन बराबर वन लूंगा तो कोणीय संवेग कितना हो जाएगा एच बटा दो पाई, टू लूंगा टू एच बटा टू पाई, तीन लूंगा तीन एच बटा टू पाई, तो अंतर कितने का चल रहा है एच बटा टू पाई का। तीसरा जो क्वेश्चन है वो है ही नहीं सिलेबस में, कटा हुआ है। अब अगला है कि विद्युत चुंबकीय विकिरण स्पेक्ट्रम में रेडियो आवृत्ति की परास क्या है? तो भाई जो सबसे कम वाली होती है ना, दस की पावर छः हर्ट्ज से दस की पावर दस हर्ट्ज तक, ये रेडियो आवृत्ति की परास है। एक बार आप विद्युत चुंबकीय तरंगे वाले चैप्टर में से सबकी वेवलेंथ और सबकी आवृत्ति देख लीजिए। ये जो सी पर एस लिख रहा है ना, ये सी का मतलब यहाँ पर साइकिल है, साइकिल पर सेकंड, मतलब एक सेकंड में कितनी बार वेव जो है अपना पूरा चक्र पूर्ण पूर्ण कर रही है, तो वही उसकी जो है आवृत्ति कहलाती है, ठीक है जी। तो रेडियो वेव्स की वैसे आवृत्ति सबसे कम होती है, सबसे ज़्यादा होती है गामा वेव और कॉस्मिक वेव्स की, और तरंग दैर्ध्य केस में इसका उल्टा होता है। अगला क्वेश्चन है दो सौ ओम प्रतिरोध तथा एक हेनरी के प्रेरक तुम श्रेणी क्रम में प्रत्यावर्ती वोल्ट इतनी लगाई गई है तो वी तथा आई के बीच क्या कलांतर होगा? तो ये क्वेश्चन हम सोल्व करे थे, देखते हैं अभी। तो यहाँ पे सोल्व कर रखा है जब पहली बार किया था रिकॉर्ड। देखो कलांतर होता है फाई और टेन फाई की वैल्यू होगी एक्सएल बटा आर जब केवल एल और आर है परिपथ में, ठीक है जी, एक्सएल और एक्सएल क्या है मतलब प्रतिघात है संधा इसके कारण, सॉरी प्रेरकत्व के कारण, और इसकी वैल्यू होती है ओमेगा एल, ठीक है जी, और एल की वैल्यू दे रखी है एक हेनरी और ओमेगा है 200, ठीक है, तो 200 गुणा एक 200 ओम हो गए एक्सएल, और आर भी हमारा 200 ओम ही है, तो 200 से 200 कट के एक आ गया, तो टेन फाइव बराबर एक आ गया, और टेन वन कितने पे होता है, फाइव बराबर 45 डिग्री पे होता है वन, ठीक है जी, तो इसका आंसर हो गया 45 डिग्री। जब एक प्रकाश किरण वायु से कांच में जाती है तो उसकी तरंग दैर्ध्य कम हो जाती है। देखो ये लिख भी रखा था, तरंग दैर्ध्य एन गुणा कम हो जाती है, जो एन क्या है उस दूसरे कांच का अपवर्तनांक है, यहाँ जो जिस भी माध्यम में जाती है तो जितना भी उसका अपवर्तनांक है उतने ही गुणा तरंग दैर्ध्य भी कम हो जाती है और जो है चाल भी कम हो जाती है, ठीक है। लेकिन आवृत्ति जो है आवृत्ति नहीं बदलती है, ध्यान रखना जब भी प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो उसकी आवृत्ति नहीं बदलती है, तरंग दैर्ध्य बदलती है और चाल बदलती है, ठीक है। अगला क्या है, स्थिर वैद्युतिकी में गॉस का नियम, भाई बहुत बार आ चुका है, तो लगभग हर साल आता है हर सेट में, और मुझे पता है तुम लोगों ने भी पढ़ रखा होगा, ठीक है। यदि किसी बंद पृष्ठ के अंदर क्यू आवेश है तो उससे गुजरने वाला विद्युत फ्लक्स कितना होता है, क्यू बाई एप्सिलॉन not होता है। अगला कह रहा है कि कम विभवांतर पर धात्विक चालक एवं टॉर्च के बल्ब के लिए विभवांतर तथा धारा के बीच ग्राफ खींचिए। तो जी ये रहे हमारे ग्राफ, जो है ये धात्विक चालक के लिए ग्राफ है, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक सीधी रेखा होती है, यानी वी जो और आई जो है एक दूसरे का अनुक्रमानुपाती होता है, ओम के नियम का पालन करते हैं, तो इनके लिए वी आई ग्राफ जो क्या होता है एक सरल रेखा होती है, सीधी रेखा। जबकि टॉर्च का जो बल्ब होता है, टॉर्च के बल्ब के लिए ग्राफ कुछ ऐसा सा दिखाई देता है, एक कर्व होता है, ठीक है। और जैसे जैसे मतलब जब इसमें विभवांतर बढ़ाते हैं तो बढ़ाते हैं ना, तो जब उसका तापमान बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फिर उसका प्रतिरोध बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो तब फिर विभवांतर बढ़ाते रहो, देखो धारा जो है लगभग कांस्टेंट हो गई है। तो ये ऐसा, बस इसको तो यार रट लो, बहुत बार पूछा है, 2023 में भी था, रट लो इसको, टॉर्च के बल्ब का करो, और ये तो सब लोगों को पता ही होगा, धात्विक चालक का करो, ठीक है। जिनको ज़्यादा नहीं समझ में आता ना बेटा, बस ये तो अभी ड्रॉ करो कॉपी पे, चलो इतना मुश्किल थोड़ी है, दिमाग में फंस गया होगा वैसे तो। अगला क्वेश्चन है कि एक चालक पर इतना 2.4 गुणा दस की पावर माइनस के अट्ठारह कूलाम का धनावेश है, ठीक है, और कह रहा है कि बताइए इस चालक पर कितने इलेक्ट्रॉनों की कमियां दिखता है। काम करते हैं इसको चला लेते हैं, इस पर कितने इलेक्ट्रॉनों की कमियां दिखता है। तो देखो क्यू बराबर एन ई वाला फॉर्मूला लगाएंगे हम, देखो ये रहा अपना क्यू बराबर एन ई, क्यों क्या है आवेश जितना है वो कितना है, वो था भैया two point four into ten to the power minus के अट्ठारह कुलाम, ठीक है, और एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, और एक पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस ये ई की वैल्यू इलेक्ट्रॉन के आवेश की। तो देखो आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, ये कट के दो और तीन आ गया। अब ये दो जो है डिवाइड में चले जाएगा, दस की पावर माइनस के अट्ठारह है, उसको माइनस के उन्नीस से भाग करेंगे तो दस और गुणा में आ जाएगा, ठीक है। तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी पंद्रह, और क्योंकि धनावेश है तो पंद्रह इलेक्ट्रॉनों की क्या है, पंद्रह इलेक्ट्रॉनों की कमी है, ठीक है जी, पंद्रह इलेक्ट्रॉनों की कमी, समझ में आया। बस देखो यही यही छोटी सी तो चीज़ थी यार, क्यों बराबर एन ई, I think ये तो सबको आता होगा, है ना, जिसको नहीं आता वो कमेंट करके बताओ एक बार कि मेरे को नहीं आता, पता तो चले कि किसको कितना आता है। देखो अगला क्वेश्चन है कि उत्तल लेंस की फोकस दूरी जो है वो दस सेंटीमीटर है तथा अवतल लेंस की जो फोकस दूरी है वो पचास सेंटीमीटर है, ठीक है, और दोनों लेंस जो है वो संपर्क में रखे हैं। इस संयोजन को पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी है, वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति। मतलब पहले तो टोटल फोकस दूरी निकाल लिया हमें दोनों लेंसों की, उत्तल है और अवतल है, फिर एफ निकल जाएगा, यू दे रखा है, वी निकालना है फिर। तो जी ये देखो ये पहले किसके लिए है, उत्तल लेंस के लिए है। एफ जो है पॉजिटिव है इसकी, प्लस के दस सेंटीमीटर। हमने कहा इसकी क्षमता क्या हो जाएगी, पता है आपको, क्षमता बराबर होता है हंड्रेड बटा एफ फोकस दूरी, जबकि एफ क्या ले रखे हो सेंटीमीटर में ले रखे हो हमने, तो हंड्रेड बटा टेन कितना हो गया, प्लस के दस डायोप्टर, प्लस दस डायोप्टर आ गया ना। अब उसके बाद अवतल के लिए करा, एफ बराबर माइनस के पचास सेंटीमीटर है, तो इसकी क्षमता इसको पी टू लिख रखा है, उसको पी वन लिख रखा है, तो इसके आगे माइनस के टू डायोप्टर, ठीक है जी। अब कुल क्षमता में पता है पी बराबर P one plus P two, दस में से दो गई आठ डायोप्टर कुल क्षमता आ गई। तो फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, फिर हंड्रेड बटा पी कर देंगे, सेंटीमीटर में आंसर है, ये हो जाएगी पच्चीस बटा दो सेंटीमीटर। इसको काटा भाई चार से, ये पच्चीस हो गया, ये दो हो गया। अब हमारे पास यू जो है पहले से ही दे रखा है पच्चीस सेंटीमीटर दूरी पर वस्तु है, और वस्तु तो भैया निगेटिव, वस्तु की दूरी निगेटिव ही ली जाती है हमेशा, है नहीं, क्योंकि लेफ्ट साइड में रखी होती है। वी निकालना है, ठीक है जी। तो एक बटा एफ बराबर एक बटा यू, एक बटा वी माइनस एक बटा यू. एक बटा एफ की जगह देखो एफ पच्चीस बटा दो है, तो एक बटा एफ क्या हो जाएगा, दो बटा पच्चीस हो जाएगा भाई। तो दो बटा पच्चीस बराबर एक बटा वी माइनस यू की वैल्यू रख दी माइनस की पच्चीस, और माइनस माइनस हो गया यहाँ पे प्लस, ठीक है। अब ये एक बटा पच्चीस इधर आ गया घटा में, दो बटा पच्चीस में से एक बटा पच्चीस गया, बचा एक बटा वी, तो यहाँ से वी की वैल्यू आ गई पच्चीस सेंटीमीटर, यानी प्रतिबिंब बनेगा पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अरे गिर गया, कहाँ गया कहाँ गया, ऐसे मत गिर यार।
हम्म। अगला क्वेश्चन है, कला संबंध स्रोत से आप क्या समझते हैं? तो बेटा कॉपी पेन उठाओ, इसका उत्तर हम बोलते हैं, आप लिखना। कला संबंध स्रोत से आप क्या समझते हैं? वैसे तो यार आपको पता है, वैसे तो आपको सब पता है, लेकिन फिर भी मैं बता दे रहा हूँ। कला संबंध स्रोत क्या होते हैं? प्रकाश के वे स्रोत जिनसे निकलने वाली प्रकाश तरंगिकाओं के बीच कलांतर समय के साथ नियत रहे, समय के साथ नियत, नियत पता है क्या होता है? मतलब कांस्टेंट, मतलब ना बदले। तो दोबारा से, दोबारा से, प्रकाश के वे स्रोत जिनसे निकलने वाली प्रकाश तरंगिकाओं के बीच कलांतर समय के साथ नियत रहे, वे स्रोत कला संबंध स्रोत कहलाते हैं। तो इसका उदाहरण क्या होगा? उदाहरण जैसे कि जैसे जैसे यंग का द्वि स्लिट एक्सपेरिमेंट है ना, उसमें यंग की जो दो, दो स्लिट है वे वे क्या है? वे कला संबंध स्रोत है। एक्चुअली हम कभी भी दो अलग-अलग स्रोत को कला संबंध स्रोत नहीं बना सकते, ठीक है। जैसे एक ही कंपनी के दो बल्ब ले लो, बिल्कुल एक जैसे, उतने वाट के, वो भी मेरे भाई कला संबंध हो नहीं सकते। एक ही स्रोत को हम जब दो में डिवाइड करते हैं, दो में कैसे उसको काट के, अरे नहीं भाई, उसके प्रकाश को दो हिस्सों में डिवाइड करा, जैसे डोल स्लिट में करा, ठीक है, तो वो कला संबंध स्रोत कहलाते हैं। ओके, लिख लिया कॉपी पे, कॉपी उठा के रखो यार अपने पास, ऐसे मना करो। अब अगला क्वेश्चन देखो, एक द्वि उत्तल लेंस की वक्रता त्रिज्याएँ पंद्रह सेंटीमीटर और तीस सेंटीमीटर है। हमने कहा ठीक है। एक पॉइंट छः पाँच अपवर्तनांक वाले द्रव में इसको डुबो दिया, इसकी फोकस दूरी ज्ञात करनी है। हमने कहा ये भी ठीक है। तो भाई कांच का अपवर्तनांक वन पॉइंट फाइव है, हमने कहा ठीक है। तो द्रव में लेंस की प्रकृति क्या है ये भी बतानी है, हमने कहा ठीक है, बता देंगे, सब बता देंगे। इतने देखो तुम, एक्चुअली ये ऊपर जो लिखा हुआ है एक बटा एफ बराबर म्यू माइनस वन एक बटा आर वन माइनस एक बटा are to, इसको हम बोलते हैं लेंस मेकर सूत्र, ठीक है। और यहाँ से हम इसकी फोकस दूरी बताएँ। ये म्यू क्या है? ये म्यू है लेंस का बाहर जो द्रव है उसके सापेक्ष अपवर्तनांक। अब लेंस का बेचारे का खुद का अपवर्तनांक है एक पॉइंट पाँच और बाहर उस माध्यम का अपवर्तनांक है एक पॉइंट छः पाँच। मैंने देखा पंद्रह धाम होता है डेढ़ सौ और पंद्रह की ग्यारह की गुणा करूँ तो एक सौ पैंसठ हो जाएगा। तो इसको काटा मैंने, पता नहीं किस चीज़ से काटा, पर दस बटा ग्यारह का अनुपात आ गया। ये जो अनुपात था वो क्या बन गया, दस बटा ग्यारह का अनुपात बन गया। हमने कहा ठीक है जी।
अब म्यू की वैल्यू तो होगी दस बटे ग्यारह। आर वन इसने एक दे रखी है पंद्रह सेंटीमीटर और एक दे रखी है माइनस तीस। आप कहोगे एक प्लस के लिए आपने एक माइनस के लिए, हमने कहा सुनो ये कैसा लेंस है, ये उत्तल लेंस है भाई। तो उत्तल लेंस के लिए ये वाली क्या होगी, आर वन प्लस की होगी क्योंकि राइट साइड में इधर से लाइट आ रही है ना, और जो दूसरी वाली साइड की ये जो are to है वो क्या होगी, वो भाई निगेटिव होगी, साइड में है भाई, इधर निगेटिव इधर पॉजिटिव, ऊपर पॉजिटिव नीचे निगेटिव, यही तो सिस्टम है। तो भाई आर वन को हमने लिया पंद्रह सेंटीमीटर और are to को लिया माइनस के तीस सेंटीमीटर। अब रख दी वैल्यू इस फॉर्मूले में, म्यू की जगह दस बटे ग्यारह, आर वन की जगह पंद्रह, are to की जगह माइनस के तीस। दस बटे ग्यारह में से एक कम करा तो मेरा आ गया दस में से ग्यारह गया माइनस एक, वो बटे में ग्यारह ऐसे ही माइनस एक बटा ग्यारह, ठीक है। इधर एलसीएम एलसीएम लिया इसका तीस और दो माइनस माइनस प्लस हो गया तीन, तीन से तीस कट के एक बटा दस आ गया, इससे कैंसिल हो गया और एक बटा एक बन जा वन अपॉन टेन, ये बन गया, ठीक है जी। और इस टेन की जब इस अलेवन में गुणा कर दी तो ये बन गया एक सौ दस, तो एफ बराबर आ गया मेरा माइनस के एक सौ दस। ओ who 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 focus दूरी तो माइनस आ गई है, लेकिन माइनस की फोकस दूरी तो अवतल लेंस की होती है, ये क्या हुआ? इसका मतलब उत्तल लेंस उस द्रव के भीतर उसका प्रकृति अवतल हो जाएगी, पर ऐसा क्यों? देखो जब किसी लेंस को हम उससे अधिक अपवर्तनांक वाले माध्यम में रख दे तो उसकी प्रकृति बदल जाती है, क्योंकि अब ये जो लेंस है ना ये विरल हो गया और बाहर का माध्यम सघन हो गया। तो अगर पहले जो है प्रकाश इस पर पड़ के अभिलंब की ओर झुकता था, अब वो दूर हट रहा है, ठीक है। तो अब ये बाबूजी जो पहले प्रकाश को सिकोड़ते थे, अभिसारित करते थे, अब वही फैला रहे, इसीलिए इसकी प्रकृति अवतल बन चुकी है और ये अवतल लेंस की भांति व्यवहार करेगा, ठीक है, जिसकी फोकस दूरी माइनस के 110 सेंटीमीटर है। ये हो गया। फॉर्मूला नोट करो जिसको याद नहीं है, याद करो अभी एक बटा बराबर म्यू माइनस वन, एक बटा आर वन माइनस एक बटा are to. ध्यान दो, अगर अवतल लेंस होता तो आर वन माइनस का लेंगे और are two plus का लेंगे। ओके, देखो जरा बात को ध्यान से सुनो। अगला क्वेश्चन है बोर के परमाणु के बोर मॉडल के अभिग्रहित लिखिए। तो ये क्वेश्चन और इससे जो अगला क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या होती है, इनके संचरण आरेख खींचकर विद्युत क्षेत्र एवं चुंबकीय क्षेत्र के अवयव दिखाइए। ये दोनों क्वेश्चन आपको सेट वन दो हजार तेईस part 1 ये तो part 1 में मिल जाएगा शायद, और ये पार्ट 3 में मिल जाएगा। तो भाई उन सेट में, ठीक है, मतलब 2023 के सेटों में ये दोनों क्वेश्चन आपको मिल जाएँगे, ठीक है जी, रिपीटेड क्वेश्चन है। उसके बाद हम देखते हैं इस वाले क्वेश्चन। ये कह रहा है कि एक हीलियम का नाभिक है, उसको मुक्त प्रोटॉन तथा मुक्त न्यूट्रॉन में विखंडित करने के लिए, मतलब उसके जो न्यूक्लियॉन्स हैं उनको अलग-अलग करना है, तो न्यूनतम कितनी एनर्जी की आवश्यकता होगी? जितनी इसकी बंधन ऊर्जा है उतनी एनर्जी की आवश्यकता होगी। कह रहा है कि हाइड्रोजन परमाणु एक, देखो हाइड्रोजन का जो नाभिक होता है ना वो वही तो प्रोटॉन होता है, और बस उसमें एक इलेक्ट्रॉन और है, तो जो इत-, जितना इसने इसका द्रव्यमान लिया है उतना ही हम मान लेंगे प्रोटॉन का द्रव्यमान। एक न्यूट्रॉन और हीलियम परमाणु के परमाणु द्रव्यमान मात्रक ए एम यू क्रमशः वन पॉइंट इतना, इतना और इतना है। देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, एक हीलियम का जो नाभिक है उसमें दो प्रोटॉन होते हैं, इसलिए यहाँ पर दो लिखा है और यहाँ दो नहीं है, यहाँ चार है, इसका मतलब उसमें दो न्यूट्रॉन और होते हैं, ठीक है। तो जब हम उसको अलग-अलग कर देंगे, जब ये सारे आपस में मिलते हैं, ठीक है, मतलब अगर मैं दो की गुणा इसमें करूँ और दो की गुणा इसमें करूँ, ठीक है, तो इसका जो द्रव्यमान है वो इस, ये जो हीलियम का नाभिक का द्रव्यमान है उससे कुछ ज़्यादा होता है। तो वो फालतू द्रव्यमान कहाँ चला गया? हम दो प्रोटॉनों को लेकर आए, दो न्यूट्रॉनों को लेकर आए, हमने एक हीलियम का नाभिक बनाया और हमने उनको तोला, एक साइड पे दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन अलग अलग, एक का वजन करके देखा, दूसरी साइड इसका देखा, हमने कहा कि कुछ द्रव्यमान गायब है, वो गायब द्रव्यमान क्या है? तो हमने कहा वो गायब द्रव्यमान, उसको हम कहेंगे द्रव्यमान क्षति, क्षति हो गई हमें द्रव्यमान की, और वो ऊर्जा में बदल जाता है, ठीक है जी, और वो जो है उस नाभिक की बंधन ऊर्जा बन जाता है, ठीक है। और उस द्रव्यमान क्षति की अगर मैं प्रकाश की चाल में सी स्क्वायर में गुणा करूँ तो मुझे मिलती है उसकी बंधन ऊर्जा। और बाद में अगर उसको फिर से उन प्रोटॉन न्यूट्रॉनों में तोड़ना है तो हमें उतनी ऊर्जा उसे बाहर से देनी पड़ेगी, जिससे वो हमें उसे एक्स्ट्रा द्रव्यमान देंगे, तब वो अलग-अलग हो पाएँगे, ठीक है। तो उतनी ऊर्जा, तो हम क्या करेंगे, हम इसमें दो की गुणा करेंगे, दो प्रोटॉनों का द्रव्यमान हो जाएगा, इसमें दो की गुणा करेंगे, दो न्यूट्रॉन का द्रव्यमान हो जाएगा, उन दोनों को जोड़ देंगे, उसमें से इसको घटा देंगे, हमें पता चल जाएगा द्रव्यमान क्षति कितनी है। और द्रव्यमान क्षति ए एम यू में आएगी, और हमें पता है एक ए एम यू में होता है 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ऊर्जा में चेंज करा हमने, पहले इसमें सी स्क्वायर की गुणा करी, फिर इसको एक पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस से भाग करके इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदला, फिर दस की पावर छः से दोबारा भाग करके मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदला, ठीक है। तो एक ए एम यू में आ गया नौ सौ इकतीस मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो वो गुणा कर देंगे।
तो चूँकि हमने सवाल हम पहले भी किया है, हमने क्योंकि ये वीडियो पहले बनाई थी तो हमारे पास ये हुआ रखा है। देखो, पहले हमने प्रोटॉन के द्रव्यमान में दो की गुणा करी, ये आ गया, ठीक है। अब हमने न्यूट्रॉन के द्रव्यमान में भी दो की गुणा करी, भाई क्लियर हो जा, क्लियर हो जा रे, क्लियर हो जा, तो ई आ गया। अब हमने दोनों को ऊपर नीचे रखा और जोड़ दिया तो ई आ गया। इसमें से हमने हीलियम का द्रव्यमान घटा दिया तो ई आ गया। ये आ गई मेरी द्रव्यमान क्षति, ठीक है, डेल्टा एम बराबर इतने ए एम यू, ठीक है। और इसमें हमने गुणा कर दी 931 की, 931 की गुणा करी, झूं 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 गुणा करके ई आ गया। तो भैया इतने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इतने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की हमें क्या हुई, हमें बाहर से ऊर्जा देनी पड़ेगी। ये कितना, ये अट्ठाईस है मेरे भाई, गुणा कर लियो यार, गुणा करनी तो आती है तो हमसे, ठीक है। Two eight point two eight zero nine eight seven, okay. अब देखो पेपर में मैंने फिर बता रखा था पेपर में कैसे लिखना है। पेपर में ऐसे लिखियो, दो प्रोटॉनों का द्रव्यमान दो गुणा जो भी प्रोटॉन वाला है बराबर करके गुणा आ जाएगी, दो न्यूट्रॉनों का गुणा करियो, ठीक है, फिर उनका कुल द्रव्यमान जोड़ना है दोनों का, या ऐसे लिखियो सभी न्यूक्लियनों का द्रव्यमान। न्यूक्लियन पता है ना किसको बोलते हैं, बताओ कमेंट में किसको बोलते हैं न्यूक्लियन, न्यूक्लियोनो, ठीक है, तो वो निकाल दियो। अब उसमें से द्रव्यमान क्षति के लिए न्यूक्लियनों का जो द्रव्यमान है उसमें से हीलियम नाभिक का द्रव्यमान घटा दियो, ठीक है, वो इतनी द्रव्यमान क्षति आ जाएगी, उसमें नौ सौ इकतीस मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की गुणा करियो तो अट्ठाईस पॉइंट टू एट और zero nine eight seven million electron volt, ये आपका आंसर आ जाएगा। समझ गए, कितने होशियार हो आप, तुरंत समझ गए, मौज हो, चाड़ा भाटी। तो देखो अब मैं आपसे लेना चाहता हूँ विदा, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अब मैं आपको कुछ आगे के क्वेश्चंस के बारे में बताऊंगा, वैसे ही अगले पार्ट में हम करेंगे। जो एक क्वेश्चन नंबर फोर का क्या है, ये आपको 2023 के पहले ही सेट में मिल जाएगा, पहले ही सेट में मिल जाएगा, ठीक है जी। ये एक है क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है कि 50 वाट और 100 वोल्ट का लैंप है और 200 वोल्ट और 50 हर्ट्ज के विद्युत मेन से जोड़ा गया है। लैंप को जलाने के लिए उसे श्रेणी क्रम में जुड़े आवश्यक संधारित्र की धारिता ज्ञात कीजिए। तो देखो ये कुछ ऐसा सिस्टम है मेरी जान, बता देता हूँ यार, थोड़ा सा हिंट दूंगा लेकिन करना खुद पड़ेगा। ये आर है, ये सी है, श्रेणी क्रम में दोनों जुड़ गए हैं, इनको इस मेंस से जोड़ा है जिसकी V R M S value दो सौ वोल्ट है, फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज है और ओमेगा पता है हमें टू पाई एफ होता है तो वो हो जाएगा हंड्रेड पाई। तो और जो अब we note है वो क्या होता है, वो वी आर एम एस का रूट टू होता है, तो वी बराबर दो सौ रूट टू साइन दो सौ पाई टी ऐसा लिखते हैं। लेकिन इस दो सौ रूट दो की हमें कोई ज़रूरत नहीं, हमें विभवांतर हमेशा वी आर एम एस ही लेना है अपना।
ठीक है, देखो हम निकालेंगे ये जो आर लिख रखा है ना वो क्या है, विद्युत बल्ब है, उसका प्रतिरोध निकालना है हमको। तो क्या दे रखा है इसने, पी बराबर पचास वाट दे रखा है, वी बराबर सौ वोल्ट दे रखा है। हमें पता है पी बराबर वी स्क्वायर बटे आर होता है, तो आर बराबर वी स्क्वायर बटा पी, ये कहाँ से आया, दसवीं क्लास में फॉर्मूला है ये, तो ठीक है दो सौ में आ जाएगा। ठीक है, हमने गया कि भाई धारा कितनी चाहिए इसको, धारा चाहिए इसको भाई आपने जो है आप सौ वोल्ट लगाते हो इसमें और इसका प्रतिरोध आया दो सौ ओम, तो धारा हो जाएगी इसकी एक बटा दो यानी जीरो पॉइंट पाँच एम्पियर। ओके, हम कह रहे हैं कि हमने तो बाद में वी आर एम एस जो है दो सौ वोल्ट का लगा दिया, ठीक है भैया वी आर एम एस जो होगा वो I R M S into Z, Z यानी पूरे परिपथ की प्रतिबाधा इसकी, ठीक है। तो यहाँ से मैंने निकाला कि जेड बराबर हो जाएगा मेरा, ठीक है, इस 200 वोल्ट को आधे से भाग करा तो दुगना हो गया 400 ओम की मेरी प्रतिबाधा हो जाएगी। फिर मैंने फॉर्मूला लगाया जेड बराबर under root R square plus X C का स्क्वायर, यहाँ से आर की वैल्यू 200 रखी, जेड की 400 रखी, स्क्वायर स्क्वायर करके सब सिस्टम करके मैंने एक्स सी की वैल्यू निकाल ली, तो आई हंड्रेड रूट बारह, हंड्रेड रूट बारह। उसके बाद हमें पता है एक्स सी बराबर होता है एक बटा ओमेगा सी, या सी बराबर एक बटा ओमेगा एस सी, ओमेगा हम पहले निकाल चुके थे और जो हम एक्स सी भी निकाल लिया हमने, ये वैल्यूज़ रख दी, उसको माइक्रोफैराड वगैरह में बदला और कुछ ये मेरा आंसर आ गया। ओके, ये वैल्यू तो बस इसकी वैल्यू जो है ये आ जाएगी। तो that's for today guys. Wise मैं कहता नहीं, बोलो जय सिया राम, पढ़ते रहिए मज़े से, दिन में बारह बारह चौदह चौदह घंटे पढ़ दो, पेपर पास है, फोड़ दो, जो कुछ दिक्कत हो हमें बताओ, जो हमसे होगा वो करेंगे, वरना हम कह देंगे हमसे नहीं होता। <laughs> ठीक है, तो भाई दोबारा से जय सिया राम।